नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपड़ो राजस्थान में। मैं आपके साथ खुशबू खान। बुलेटिन की शुरुआत में सबसे पहले बात करते हैं, कांग्रेस पार्टी आज जड़ों की तरफ लौटती हुई दिखाई दे रही है और यही वजह है कि प्रदेश कांग्रेस कमेटी में कार्यकर्ताओं को समर्पण, एकाग्रता और एकजुटता की सीख देने के लिए चरखा कार्यशाला चल रही है। वहीं पीसीसी दफ्तर में रोजाना एक से दो बजे तक होने वाली चरखा कार्यशाला का जिम्मा पीसीसी के सचिव और प्रशिक्षण प्रभारी जसवंत गुर्जर पर है। जसवंत गुर्जर कहते हैं कि पिछले कुछ दिनों में उन्होंने इस तरह की व्यवस्था तय कर दी है कि चाहे वे खुद पीसीसी दफ्तर आएं या नहीं, चरखा कार्यशाला रोजाना होगी और इसके लिए समय भी तय है। चरखा कार्यशाला के प्रति कांग्रेस वर्कर्स में भी रुझान दिखाई दे रहा है और वो इससे सूत काटने की कोशिश भी कर रहे हैं। चरखा वर्कशॉप कैसे चल रही है, इसका जायजा लिया हमारे सहयोगी शशि मोहन शर्मा ने। भी आपको दिखा रहे हैं। आप देखिए ये चरखा कार्यशाला जिसमें कार्यकर्ताओं को प्रशिक्षण दिया जा रहा है और इसमें कांग्रेस के कार्यकर्ता इंटरेस्ट भी ले रहे हैं। रोजाना एक से दो बजे के बीच में कार्यशाला चलती है, तो तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं और आप देख सकते हैं कि कांग्रेस पार्टी आजकल जड़ों की तरफ लौटती हुई दिखाई दे रही है और यही वजह है कि प्रदेश कांग्रेस कमेटी में कार्यकर्ताओं को समर्पण, एकाग्रता और एकजुटता की सीख देने के लिए चरखा कार्यशाला चल रही है। पीसीसी दफ्तर में रोजाना एक से दो बजे तक होने वाली चरखा कार्यशाला का जिम्मा पीसीसी के सचिव और प्रशिक्षण प्रभारी जसवंत गुर्जर पर है। जसवंत गुर्जर कहते हैं कि पिछले कुछ दिनों में उन्होंने इस तरह की व्यवस्था तय कर दी है कि चाहे वो खुद पीसीसी दफ्तर आए या नहीं, चरखा कार्यशाला रोजाना होगी और इसके लिए समय भी तय है। चरखा कार्यशाला के प्रति कांग्रेस वर्कर्स में रुझान भी दिखाई दे रहा है और वो इससे सूत काटने की कोशिश भी कर रहे हैं।
कहा जाता है कि जब किसी काम को सीखना हो, किसी काम में पेचीदगी आए, तो बेसिक्स की तरफ आप फिर से बढ़िए और शायद इसी सोच के साथ कांग्रेस पार्टी में यह चरखा कार्यशाला आयोजित की जा रही है। चरखे की वर्कशॉप का आइडिया क्यों आया, क्या ज़रूरत पड़ेगी इससे और क्या कोई फ़ायदा होगा पार्टी?
देखिए, जब हम लोग प्रशिक्षण के कार्यक्रमों से मेरे को जुड़ाव का जुड़ाव हुआ और मैं वर्धा आश्रम में ट्रेनिंग के लिए गया, वहाँ मैंने जाकर कि वहाँ चरखे की नियमित कार्यशाला चलती है, वहाँ सूत काता जाता है, है ना। और वहाँ से सीख के मैंने को लगा कि हमारे प्रदेश के अंदर जो कार्यकर्ता जब हमारा लीडर कोई आता है तो उसको सूत की माला पहनाते हैं, हम बाजार से खरीदते हैं, कई बार हमें उपलब्ध नहीं हो पाती, तो सूत की माला अगर वो चरखे से स्वयं काट के पहनाएगा तो उसके अंदर दो चीज़ होती है कि जब वो सूत की माला बनाएगा बनाता है उसका श्रम उसके अंदर लगेगा और वो अपने नेता का जिसका वो मन से आदर भाव करता है उसको अगर वो माला पहनाएगा तो नेता को भी लगेगा कि यार इस वर्कर ने मेरे लिए सूत काटा है और उससे खुद ने माला बना के पहना, ये तो एक आत्मपन महसूस होगा।
महात्मा गांधी ने चरखा चला करके भी अपने खुद के कपड़े खुद बुनो, उस वो ज़माना एक था, हालांकि मानते हैं ज़माना कुछ आया है, लेकिन पुरानी चीज़ को हम भूलेंगे नहीं, इसलिए हमें चरखे की याद आ रही है।
चरखा चला के राजस्थान प्रदेश कांग्रेस कार्यालय में चलाया जा रहा है। ये एक बहुत बड़ी बात है, क्योंकि आज का जो माहौल बना हुआ है वो गांधी गांधी को जी को भूल के मैंने नई तरीके से लोगों के पास जा रहा है। लेकिन हम जो चरखा चला के वापिस से गांधी जी को याद करना चाहते हैं, क्योंकि।
सवाल यह उठता है कि जिस आज़ादी को बरकरार रखने की बात हो रही है, क्या कांग्रेस पार्टी उस आज़ादी को खतरे में मान रही है? और अगर वो आज़ादी खतरे में है तो इस चरखे से कैसे रोक सकेंगे? कैमरा पर्सन राहुल सिंह के साथ शशि मोहन, जी मीडिया, जयपुर।